आप सभी को हरतालिका तीज की हार्दिक शुभकामना। भगवान शिव और माता पार्वती की कृपा हम सभी पर हमेशा बनी रहे, यही कामना करती हूँ। तो चलिए सुनते हैं आज की सुनी जाने वाली ये कथा। इस कथा के अनुसार माँ पार्वती ने अपने पूर्व जन्म में भगवान शंकर को पति रूप में प्राप्त करने के लिए हिमालय पर गंगा के तट पर अपनी बाल्यावस्था में अधोमुखी होकर घोर तप किया। इसी के दौरान उन्होंने अन्न का सेवन नहीं किया। काफी समय तक सूखे पत्ते चबाकर ही काटे। फिर कई वर्षों तक उन्होंने केवल हवा ही पिया। और माता पार्वती की यह स्थिति देखकर उनके पिता बहुत दुखी थे। इसी दौरान एक दिन महर्षि नारद भगवान विष्णु की ओर से पार्वती जी के विवाह का प्रस्ताव लेकर माँ पार्वती के पिता के पास पहुंचे, जिसे उन्होंने सहर्ष ही स्वीकार कर लिया। पिता ने जब बेटी पार्वती को उनके विवाह की बात बतलाई तो वे बहुत दुखी हो गई और जोर जोर से विलाप करने लगी। फिर एक सखी के पूछने पर माता ने उन्हें बताया कि वे यह कठोर व्रत भगवान शिव को पति रूप में प्राप्त करने के लिए कर रही हैं, जबकि उनके पिता उनका विवाह विष्णु जी से करवाना चाहते हैं। तब सहेली की सलाह पर माता पार्वती घने वन में चली गई और वहां एक गुफा में जाकर भगवान शिव की आराधना में लीन हो गई। माँ पार्वती के इस तपस्वी रूप को नवरात्रि के दौरान माता शैलपुत्री के नाम से भी पूजा जाता है। भाद्रपद शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि के हस्त नक्षत्र में माता पार्वती ने रेत के शिवलिंग बनाकर उनकी पूजा की। भोलेनाथ की स्तुति में लीन होकर रात्रि जागरण भी किया। तब माता के इस कठोर तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने उन्हें दर्शन दिए और इच्छानुसार उनको अपनी पत्नी के रूप में स्वीकार कर लिया। मान्यता यह है कि इस दिन जो महिलाएं विधि विधान पूर्वक पूर्ण निष्ठा से इस व्रत को करती हैं, वे अपने मन के अनुरूप पति को प्राप्त करती हैं। साथ ही यह पर्व दाम्पत्य जीवन में खुशी बनाए रखने के उद्देश्य से भी किया जाता है। आप सभी कहानी जरूर सुनिए तथा जय भोलेनाथ कमेंट करके मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलती हूँ एक नई कहानी के साथ। धन्यवाद।